और स्वागत है Study Circle में। और आज हम पढ़ने वाले हैं मौद्रिक नीति समिति के बारे में, यानी कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के बारे में, जो कि एक सांविधिक निकाय है और इसकी स्थापना भारत सरकार के द्वारा 27 जून 2016 को किया गया था। इसके अलावा ये जो मौद्रिक नीति समिति है, इसको इसलिए गठित किया गया था ताकि जो RBI, reserve bank of India, जो कि भारत का केंद्रीय बैंक है, वो जो ब्याज दर निर्धारण करती है उसको अधिक उपयोगी और पारदर्शी बनाया जा सके। इसके अलावा भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 में संशोधन करते हुए मौद्रिक नीति निर्माण को, मौद्रिक नीति निर्माण के कार्य को मौद्रिक नीति समिति को सौंप दिया गया। यानी कि अब तक इसमें शासकीय हस्तक्षेप लगभग नहीं होता था, पर अब इसमें सरकार का थोड़ा बहुत योगदान रहेगा। इसके अलावा अगर हम बात कर लें कि मौद्रिक नीति है क्या, तो मौद्रिक नीति ऐसी उपाय या उपकरण है जिसके द्वारा केंद्रीय बैंक जो होती हैं वो ब्याज दरों पर नियंत्रण करके अर्थव्यवस्था में मुद्रा के प्रवाह को नियंत्रित करने का कार्य करती है और जिससे मूल्य स्थिरता बनी रहे तथा उच्च विकास के दर का जो लक्ष्य है उसको प्राप्त किया जा सके। अब अगर हम बात कर लें कि मॉनेटरी पॉलिसी की कमेटी के जो सदस्य हैं और अध्यक्ष हैं इनके बारे में, तो मौद्रिक नीति समिति में छः सदस्य होते हैं, जिसके जो अध्यक्ष होते हैं वो रिजर्व बैंक के गवर्नर इसके पदेन अध्यक्ष होते हैं। और इसमें कुल छः सदस्यों में से तीन सदस्य आरबीआई के होते हैं, जबकि तीन सदस्य भारत सरकार के द्वारा चुने जाते हैं। और जो आरबीआई के जो सदस्य होते हैं उनमें एक गवर्नर होते हैं, डिप्टी गवर्नर और एक अन्य अधिकारी होते हैं। और जैसा कि पहले बताया आपको कि रिजर्व बैंक के गवर्नर मौद्रिक नीति समिति के पदेन अध्यक्ष होते हैं और ये जो मौद्रिक नीति निर्माण किया जाता है इसके लिए जो समिति है वर्ष में छः बार मिलती है और सर्वसम्मति से निर्णय लेने का कार्य करती है। और कभी ऐसा हो कि मत हाँ और ना की दशा में आधा आधा हो जाए या फिफ्टी फिफ्टी बढ़ जाए, तो जो आरबीआई गवर्नर होते हैं उनके पास निर्णायक मत देने का अधिकार होता है। धन्यवाद।